Shut up and sit down.
हिंदी भाषा पर निबंध। हिंदी भाषा का सामान्य परिचय। चीनी भाषा के बाद हिंदी विश्व में सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा है। भारत और विदेश में करीब 50 करोड़ लोग हिंदी बोलते हैं तथा इस भाषा को समझने वाले लोगों की कुल संख्या करीब 90 करोड़ है। हिंदी भाषा का मूल प्राचीन संस्कृत भाषा में है। इस भाषा ने अपना वर्तमान स्वरूप कई शताब्दियों के पश्चात हासिल किया है और बड़ी संख्या में बोलीगत विभिन्नताएँ अब भी मौजूद है। हिंदी की लिपि देवनागरी है, जो कि कई अन्य भारतीय भाषाओं के लिए संयुक्त है। हिंदी के अधिकतम शब्द संस्कृत से आए हैं। इसके व्याकरण की भी संस्कृत भाषा के साथ समानता है। राजभाषा के रूप में हिंदी। भारत के संविधान में देवनागरी लिपि में हिंदी को संघ की राजभाषा घोषित किया है। अनुच्छेद 343 क्लॉज वन। हिंदी की गिनती भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल 25 भाषाओं में की जाती है। भारतीय संविधान में व्यवस्था है कि केंद्र सरकार की पत्राचार की भाषा हिंदी और अंग्रेजी होगी। यह विचार किया गया था कि 1965 तक हिंदी पूर्णतः केंद्र सरकार के कामकाज की भाषा बन जाएगी। अनुच्छेद 344 दो और अनुच्छेद 351 में वर्णित निर्देशों के अनुसार। साथ में राज्य सरकारें अपनी पसंद की भाषा में कामकाज संचालित करने के लिए स्वतंत्र होगी। लेकिन राजभाषा अधिनियम 1963 को पारित करके यह व्यवस्था की गई कि सभी सरकारी प्रयोजनों के लिए अंग्रेजी का प्रयोग भी अनिश्चित काल के लिए जारी रखा जाए। अतः अब भी सरकारी दस्तावेजों, न्यायालयों आदि में अंग्रेजी का इस्तेमाल होता है। हालाँकि हिंदी के विस्तार के संबंध में संवैधानिक निर्देश बरकरार रखा गया। राज्य स्तर पर हिंदी भारत के निम्नलिखित राज्यों की राजभाषा है। बिहार, झारखंड, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और दिल्ली। ये प्रत्येक राज्य अपनी सह राजभाषा भी बना सकते हैं। उदाहरण के तौर पर उत्तर प्रदेश में यह भाषा उर्दू है। इसी प्रकार कई राज्यों में हिंदी को भी सह राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है। वैश्विक भाषा के रूप में हिंदी भाषा। यह उल्लेख करना उचित होगा कि विदेशियों में भी भारत की धनी संस्कृति को समझने की रुचि बढ़ी है। यही वजह है कि कई देशों ने अपने यहाँ भारतीय भाषाओं को प्रोत्साहन देने के लिए शिक्षण केंद्रों की स्थापना की है।
भारतीय धर्म, इतिहास और संस्कृति पर विभिन्न पाठ्यक्रम संचालित करने के अलावा इन केंद्रों में हिंदी, उर्दू और संस्कृत जैसी कई भारतीय भाषाओं में भी पाठ्यक्रम संचालित किए जाते हैं। वैश्वीकरण और निजीकरण के इस परिदृश्य में अन्य देशों के साथ भारत के बढ़ते व्यापारिक संबंधों को देखते हुए संबंधित व्यापारिक साझेदार देशों की भाषाओं की अंतर शिक्षा की ज़रूरत महसूस की जाने लगी है। इस घटनाक्रम ने अन्य देशों में हिंदी को लोकप्रिय और सरलता से सीखने योग्य भारतीय भाषा बनाने में काफ़ी योगदान किया है। अमेरिका में कुछ स्कूलों ने फ्रेंच, स्पेनिश और जर्मन के साथ साथ हिंदी को भी विदेशी भाषा के रूप में शुरू करने का फैसला किया है। हिंदी ने भाषा विषयक कार्यक्षेत्र में स्वयं के लिए एक वैश्विक मान्यता अर्जित कर ली है। तकनीकी भाषा के रूप में हिंदी भाषाओं और विशेष रूप से हिंदी में भाषा प्रौद्योगिकी में विकास की शुरुआत 1991 में इलेक्ट्रॉनिकी विभाग के अधीन भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी विकास मिशन TDIL की स्थापना के साथ हुई। इसके उपरांत मिशन के तहत बड़ी संख्या में गतिविधियां संचालित की गई। भारतीय भाषाओं की समृद्धि को ध्यान में रखते हुए 1991 में हिंदी सहित संवैधानिक रूप से स्वीकार्य प्रत्येक भाषा में तीन लाख शब्दों का संग्रह विकसित करने का फैसला किया गया। तदनुसार हिंदी शब्द संग्रह विकसित करने का काम आईआईटी दिल्ली को सौंपा गया। 1981 से 1990 के दौरान मुद्रित पुस्तकें, जर्नल्स, पत्रिकाएं, समाचार पत्र और सरकारी दस्तावेज है। इन्हें छह मुख्य श्रेणियों में बांटा गया है: समाज विज्ञान, भौतिक एवं व्यावसायिक विज्ञान, सौंदर्य विषयक प्राकृतिक विज्ञान, वाणिज्य, सरकारी और मीडिया भाषाएं तथा अनूदित सामग्री, शब्द स्तरीय टैगिंग, शब्द गणना, अक्षर गणना, फ्रीक्वेंसी गणना के लिए सॉफ्टवेयर टूल्स भी विकसित किए गए हैं। विभिन्न संस्थानों द्वारा करीब 30 लाख शब्दों को मशीन से पढ़ने योग्य संग्रह विकसित किया गया है। हिंदी भाषा में रोजगार के अवसर। हमारी राष्ट्रीय भाषा की अत्यधिक लोकप्रियता और बढ़ते अंतर्राष्ट्रीय महत्व के साथ साथ हिंदी भाषा के क्षेत्र में रोजगार के अवसरों में भी ज़बरदस्त प्रगति हुई है। केंद्र सरकार, राज्य सरकारों, हिंदी भाषी राज्यों के विभिन्न विभागों में हिंदी भाषा में काम करना अनिवार्य है। अतः केंद्र या राज्य सरकारों के विभिन्न विभागों और इकाइयों में हिंदी अधिकारी, हिंदी अनुवादक, हिंदी सहायक, प्रबंधक, राजभाषा जैसे विभिन्न पदों की भरमार है।
निजी टीवी और रेडियो चैनलों की शुरुआत और स्थापित पत्रिकाओं, समाचार पत्रों के हिंदी रूपांतर आने से रोजगार के अवसरों में कई गुना वृद्धि हुई है। हिंदी मीडिया के क्षेत्र में संपादकों, संवाददाताओं, रिपोर्टरों, न्यूज़ रीडर्स, उप संपादकों, प्रूफ रीडरों, रेडियो जॉकी, एंकर्स आदि, रॉकी एंकर्स आदि की बहुत आवश्यकता है। इनमें रोजगार की इच्छा रखने वालों के लिए पत्रकारिता, जनसंचार में डिग्री या डिप्लोमा के साथ साथ हिंदी में अकादमिक योग्यता रखना महत्वपूर्ण है। इसमें प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय लेखकों के कार्यों का हिंदी में अनुवाद तथा हिंदी लेखकों की कृतियों का अंग्रेजी और अन्य विदेशी भाषाओं में अनुवाद कार्य करना भी सम्मिलित होता है। फिल्मों की स्क्रिप्टों, विज्ञापनों को हिंदी या अंग्रेजी में अनुवाद करने का भी कार्य होता है। हिंदी भाषा में स्नातकोत्तरों, विशेषकर जिन्होंने अपनी पीएचडी पूरी कर ली है, के लिए विदेशों में भी रोजगार के अवसर है। कुछ देशों द्वारा हिंदी को बिजनेस की भाषा स्वीकार किए जाने के फलस्वरूप विदेशी विश्वविद्यालयों में हिंदी भाषा और भाषा विज्ञान के शिक्षण की ज़बरदस्त मांग बढ़ी है। भारत में स्कूलों, कॉलेजों और विश्वविद्यालयों में शिक्षक के तौर पर भी परंपरागत शिक्षण व्यवसाय को चुना जा सकता है। हिंदी भाषा का सम्मान। प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। इस अवसर पर सरकारी, अर्ध सरकारी तथा निजी संस्थाओं में कहीं हिंदी सप्ताह तो कहीं पखवाड़ा मनाया जाएगा। सभी जगह जो कार्यक्रम आयोजित होंगे उसमें निबंध, कहानी तथा कविता लेखन के साथ ही वाद विवाद प्रतियोगिताएं होंगी। कहीं परिचर्चा आयोजित होगी। भारत में हर कागज़ पर जब हिंदी लिखा जाएगा तभी हिंदी दिवस का पावन लक्ष्य पूरा होगा। जय हिंदी, जय हिंदी। हिंदी है हम, वतन है हिंदोस्तां हमारा। एकता की जान है हिंदी, देश की शान है। हिंदी का सम्मान देश का सम्मान है। हिंदी का विकास देश का विकास। हिंदी भारत माता की बिंदी, हिंदी है मेरे हिंद की धड़कन। हिंदी अपनाओ, देश का मान बढ़ाओ। हिंदी उर्दू भाई भाई, संस्कृत हिंदी दीदी बहन। जो राष्ट्र प्रेमी प्रेमी हो वह राष्ट्रभाषा प्रेमी हो। हिंदी ही हिंद का नारा है, प्रवाहित हिंदी धारा है।